मंदसौर शहर के 36 डॉक्टरों को एक एक करोड़ की मानहानि का नोटिस जारी हुआ है। मामला सोनोग्राफी सेंटर में इलाज करवाने आई युवती के साथ छेड़खानी से जुड़ा है। दरअसल मामले में आरोपित डॉक्टर भरत संगतानी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। पहले तो डॉक्टर भगत संगतानी को उनके जीजा कमलेश होतवानी ने 10 करोड़ की मानहानि का नोटिस भेजा था, लेकिन अब डॉक्टर संगतानी के पक्ष में आए शहर के अन्य डॉक्टर्स जो कि घटना के बाद से ही डॉक्टर संगतानी के निर्दोष होने का दावा कर रहे हैं। डॉक्टर संगतानी के जीजा कमलेश होतवानी ने बताया कि लगातार संगतानी अपने किए से बचने के लिए उन पर षड्यंत्र का आरोप लगा रहे हैं। वहीं कुछ दिन पूर्व डॉक्टर्स द्वारा पुलिस अधीक्षक के पास पहुंचकर मामले में उचित जांच की मांग करने का ज्ञापन सौंपा था। इस दौरान डॉक्टर्स ने संगतानी के जीजा कमलेश होतवानी पर गंभीर आरोप लगाए और उनके लिए गलत शब्दों का उपयोग किया, जिससे आहत होकर होतवानी ने हाईकोर्ट एडवोकेट अमजद खान मंदसौर के माध्यम से 36 डॉक्टर्स को मानहानि का नोटिस भिजवाया है। वहीं मामले को दिल्ली उच्च न्यायालय तक ले जाने की बात भी कही है। दरअसल घटना दिनांक 22 फरवरी को आरोपी डॉक्टर भरत संगतानी ने मीडिया के समक्ष आरोप लगाते हुए कहा था कि उक्त घटना उनके जीजा कमलेश होतवानी द्वारा पारिवारिक विवाद के चलते षड्यंत्र पूर्वक करवाई गई है। जबकि कमलेश होतवानी ने बताया कि घटना दिनांक वे दुबई में थे, जबकि युवती के साथ हुई छेड़खानी की घटना से उनका कोई लेना देना नहीं है। बता दें कि डॉक्टर संगतानी के खिलाफ मंदसौर शहर कोतवाली थाने में छेड़खानी की धाराओं में अपराध दर्ज है, लेकिन पुलिस अब तक आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर पा रही है। पीड़िता भी लगातार आरोपी डॉक्टर को जल्द गिरफ्तार करने और कड़ी सजा देने की मांग कर रही है।
यह हमारे जो क्लाइंट है सर कमलेश जी जो कि दुबई में रहते हैं, मूल निवासी तो मंदसौर के रहते हैं, मंदसौर के रहने वाले कमलेश कुमार चंदन कुमार होतवानी। इनका कोई विवाद, पर्सनली विवाद इनके ससुर से चल रहा था, लेकिन एक अभी सिटी कोतवाली में देव डायग्नोस्टिक सेंटर पे कोई डॉक्टर के खिलाफ रेप केस हुआ था, उसमें इनका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। फिर भी मंदसौर के करीब सोलह छत्तीस डॉक्टर के द्वारा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन जो इनकी एजेंसी है उसमें पुलिस अधीक्षक महोदय मंदसौर को एक ज्ञापन दिया था जिसमें सभी के नाम लिखे हुए हैं। इसमें इन्होंने डायरेक्ट ब्लेम मेरे क्लाइंट ने कमलेश होतवानी और उसके माता-पिता पे लगाया कि वो एक तरीके से आ, क्रिमिनल आ, क्रिमिनल अपराधी है और भू माफियाओं से मिले हुए हैं और एक बहुत आ, बहुत बड़े लेवल पे इनके खिलाफ वो लग, इल्ज़ाम लगाया कि ये एक गलत तरीके से आदमी है, जबकि मेरे क्लाइंट का इस केस से कोई संबंध नहीं। इसके अलावा इन्होंने एक और नोटिस में एक क्राइम नंबर 2014 का लिखा है, सात सौ सत्ताईस बटा दो हज़ार चौदह थाना सिटी कोतवाली। इसमें भी मेरे क्लाइंट को कहीं पुलिस ने इन्वॉल्व नहीं किया और इस केस का डिस्पोजल माननीय न्यायालय से हो गया। उसमें भी माननीय न्यायालय ने हमारे क्लाइंट के बारे में कुछ भी नहीं लिखा और वो एक्विटल भी हुए हैं। फिर भी इन्होंने जो डॉक्टर्स ने जो ये ज्ञापन दिया है श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय को तेईस दो दो हज़ार चौबीस को, इसमें हमारे हमें जो एक अशोभ्य भाषा का इस्तेमाल किया उसके खिलाफ हमने छत्तीस डॉक्टर और एक पूरा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को एक एक करोड़ रुपए का नोटिस जारी किया है।
अब ऐसा कहीं ना कहीं लगता है कि पुलिस ये डॉक्टर के द्वारा दिए गए ज्ञापन में पुलिस डॉक्टर्स का सपोर्ट कर रही है, इस कारण उसको गिरफ्तार नहीं कर रही है। उसको गिरफ्तार करें, पीड़िता से पचास तरीके से पूछताछ करें। अगर हमारा इन्वॉल्व, मेरे क्लाइंट का इन्वॉल्वमेंट इसमें आता है कि कहीं मेरे क्लाइंट ने इसको वो किया है तो हम मुलजिम बनने को तैयार हैं, लेकिन हमारा उस पीड़िता से या पीड़िता के किसी भी व्यक्ति से कोई टचिंग नहीं है।
मेरा नाम कमलेश कुमार है और मैं दुबई से हूँ। हाल ही में डॉक्टर भरत संतानी ने एक रेप किया था उनके डायग्नोस सेंटर में एक बच्ची के साथ। उस सिलसिले में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने मंदसौर गवर्नमेंट को एक निवेदन लिखा था, जिसमें उन्होंने इस केस की जांच की मांग की थी। उसी निवेदन में उन्होंने लिखा था कि कमलेश कुमार दुबई की माफिया चला रहे हैं, इंडिया की माफिया के साथ उनका कनेक्शन है। उस सिलसिले में हमारे लीगल टीम ने 37 डॉक्टर्स को लीगल नोटिस भेजा है डिफेमेशन का केस लगा के, जिसमें क्रिमिनल और सिविल केस किया गया है हर डॉक्टर पे, और एक एक करोड़ की मांग की गई है सिविल केस में। तो मुझे बस एक ही सवाल करना है Indian medical association Mandsaur branch से कि आपने आवेदन दिया है इस केस का जांच करने के लिए, वो आपका एक ह्यूमन राइट बनता है किसकी मदद करने के लिए, पर यह मतलब नहीं है कि आप किसी का भी नाम लेके माफिया से जोड़ेंगे। आप एक प्रोफेशनल डॉक्टर्स हैं और आप प्रोफेशनली रहिए, आप पॉलिटिक्स में नहीं आइए। और आप जुडिशल सिस्टम नहीं है। हमारे हिंदुस्तान में, हमारी इंडिया में कोर्ट्स हैं, पुलिस है, वो डिसाइड करेंगी कि ये केस की जांच कैसे की जाए, और किसी का आप नाम नहीं उछालिए, और इस वजह से उनको लीगल नोटिस हमारी लीगल टीम ने दिया गया है। और ये केसेस हम फास्ट ट्रैक पे चलाएंगे और ये केसेस हम सुप्रीम कोर्ट तक लेके जाएंगे, दिल्ली तक। Thank you very much.